Dev Next Level.
Nigga money है nigga money है
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आपने म्यूजिक सुन लिया होगा और अगर आपको पसंद आया तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। आज हम देखने वाले हैं कि Melodyne से मैंने किस तरह से ये ट्यून किया था और Melodyne पे मैं आपको दूसरे कोई नॉर्मल सॉन्ग्स भी दिखा सकता था, पर I think extreme दिखाने के लिए this would be the best example. चलिए चलते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास वोकल है। सबसे पहले वो कट करके टेम्पो पे एकदम लाइंस के हिसाब से अगर आप देखें काफ़ी हद तक जितना मैं कट कर सकता था उसे मैंने बिठा रखा है। उसका एक चंक है, बहुत सारी अलग-अलग लेयर्स के अंदर था।
Gang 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 fuck bitch gang nigga money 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 gang gang nigga
तो जैसे आप ये देखेंगे
money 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 gang gang nigga
तो अभी तो ये कट कर करके है। उसके अलावा जो थोड़ा-थोड़ा और टेम्पो का इशू है वो हम Melodyne में और सुर का तो डेफिनेटली करेंगे। तो डबल क्लिक करते हैं, किसी मिक्सर चैनल में लेके जाते हैं और वहाँ कॉल कराएंगे Melodyne. तो Melodyne यूज़ करने का क्या तरीका है, यहाँ से मैं गया, मैंने क्लिक किया बटन ट्रांसफ़र, उसके बाद ये प्ले कर दिया
gang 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 fuck bitch gang nigga money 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 gang gang nigga money nigga money
और स्टॉप कर दिया। अगर आपका तीन मिनट का सॉन्ग है, चार मिनट का सॉन्ग है, पाँच मिनट का सॉन्ग है तो ट्रांसफ़र ऑन रहेगा और वो लगातार रिकॉर्ड होता जाएगा। अब वो जब पूरा रिकॉर्ड हो गया, स्टॉप हुआ, पूरे के पूरा जो ऑडियो के एक एक नोट है वो ट्रांसफ़र होकर मेरे Melodyne के अंदर आ जाते हैं। अब जब यहाँ आ जाते हैं तो आप देख रहे हैं अलग-अलग नोट्स वो दिखा रहा है। अगर आपके इस तरह से नहीं दिखा रहा और एक ही लाइन के अंदर दिखा रहा है तो आपको क्या करना है, एल्गोरिथम पे क्लिक करना है और मेलोडिक पे क्लिक कर देना है। कई बार ये होता है कि वो यूनिवर्सल के अंदर बाय डिफॉल्ट रिकॉर्ड कर लेता है, जहां अलग-अलग नोट्स नहीं दिख रहे, एक सिंगल लाइन दिख रही है। अगर आपके वैसे दिख रहा है तो कुछ नहीं करना, मेलोडिक पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर बाय डिफॉल्ट ऐसे ही है तो बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पर मेरे पास वो नोट्स नजर आ रहे हैं जो उन्होंने गाए। मैं पूरे का पूरा आगे तक एक बार साथ में हमिंग लेता रहा,
gang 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 fuck bitch gang.
तो मुझे वो एफ शार्प के अंदर वाइब आ रही थी, तो मैंने देखा कि एफ शार्प फ्रीजन के हिसाब से वो जाता था। अब मान लीजिए आपको ये स्केल्स या राग की नॉलेज नहीं भी है, पर आपने की ले ली है एफ शार्प, राइट। तो सबसे पहले क्या मैं आपको तीन चार चीज़ें बताता हूँ। अगर आप एफ शार्प पे लेके जाना चाहते हैं, राइट क्लिक करेंगे, मेजर माइनर तो हम सिलेक्ट कर ही सकते हैं डेफिनेटली, या फिर यहाँ से जाएंगे ओपन स्केल, और यहाँ पर इंडियन भी सारे दिए गए हैं, बिलावल है, भैरवी है, पूर्वी है, देख सकते हैं, राइट। तो जो भी आप सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर, चलिए मैं जाता हूँ इधर और मैंने कर दिया जी ओके। एफ शार्प मुझे चाहिए था, ठीक है, बहुत बढ़िया है। मैंने क्या किया, ये सबको पकड़ा जी, इसको कर दिया जी पहले सीधा, ठीक है, इनको भी पकड़ा, अच्छा ओके कर देते हैं, इसे ही पकड़ा। अब मैं इतना एक्सट्रीम आपको नहीं करना है जब आप किसी सिंगर के ऊपर कर रहे हैं, बट डेफिनेटली ये थोड़े नॉन सिंगर थे और थोड़ा फनी वीडियो है तो सुर से ऑफ ना जाए, इसलिए मैंने थोड़ा एक्सट्रीम इसे यूं कर दिया। ठीक है, अब मैंने ये नीचे के सारे नोट पकड़े और ये पकड़ के मैं ऊपर F sharp के ऊपर ले आया।
Gang.
फिलहाल सुनते हैं क्या लगता है।
Gang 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 fuck bitch gang nigga money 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 money.
ठीक है, ऊपर वाले नोट्स भी मुझे एकदम सही चाहिए, ये पकड़ा और यहाँ भी मैंने कर दिया, ये ली एकदम स्ट्रेट। ये मैं अकेला अकेला पकड़ के भी कर सकता हूँ, लेकिन आपको मैं दिखा रहा हूँ कि जब आपने इस तरह की चीज़ें करनी हो तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं। ये गया, ठीक है।
Gang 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 fuck bitch gang nigga money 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 gang gang nigga money nigga money.
हाँ, यहाँ से जैसे जैसे आप आगे करते रहेंगे कर्सर पे, वैसे वैसे आपको टाइमलाइन पे दिखता जाएगा।
Money money gang gang nigga money money gang gang money money gang gang nigga money nigga
निगा मनी निगा, तो आप इस तरह से ले गए। ये मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि कहाँ पर हम ट्यून में लेकर आ सकते हैं सबसे ईजीली, राइट। लेकिन इस तरह से नहीं करना होता ऑब्वियसली कि ये पकड़ा बस सीधा कर दिया हो गया, हमें सुन सुन के ही करना चाहिए। और अगर आपको स्केल्स या उसकी भी आ, नहीं है कि कौन सा राग है, कोई बात नहीं, हमेशा सुन सुन के कीजिए कि आपका नीचे जो है वो म्यूज़िक कैसा चल रहा है। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ आती है, अगर मैं यहाँ जाता हूँ तो लिखा है पिच टूल, इसे मैंने प्रेस करके रखा रखा हुआ है प्रेस करके, और यहाँ आया मैं पिच मॉड्यूलेशन टूल। आपकी जो ये मॉड्यूलेशन है, ये जो एक नोट से दूसरे नोट पे जाते हुए जो आपकी पिच की वेरिएशन है, जो मॉड्यूलेशन है, ये एक नोट से दूसरे नोट पे जंप करते हुए और वो अकेला नोट किस तरह से होल्ड है, इसको हम इस ऑप्शन से कंट्रोल करते हैं। किस तरह से, आइए देखते हैं।
money money
हम्म, थोड़ा पीछे लेकर जाते हैं,
gang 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 gang
पकड़ के रखा, अप डाउन करेंगे, उसकी वेरिएशन आनी शुरू हो जाएगी, पिच मॉड्यूलेट होगी, सो that वो आपस में जाए। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, जो ट्रेविस स्कॉट के गाने होते हैं, टी पेन, वो क्या करते हैं, वो सिर्फ autotune यूज़ नहीं करते गानों के अंदर, वो सारी वेरिएशन ऑलमोस्ट जीरो कर देते हैं। देखिए अगर मैं इसे जीरो कर दूंगा वेरिएशन ऑलमोस्ट
gang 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 ne ma ga
एकदम सीधा सीधा कर दूंगा, देखिए कैसा करेगा वो,
gang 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 fuck bitch gang nigga money
कितना ही सुपर autotune वाली वाइब आ रही है, राइट।
money
अब आपको अगर इस तरह की साउंड चाहिए होगी, जैसे मम्बल रैप वगैरह कर रहे हो, तो आपको गाना भी उस तरह से कि ना आ ना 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 ना, सीधा सीधा आप गा रहे होंगे। उसके बाद जब आप वेरिएशंस भी सीधी कर देंगे तो बिल्कुल टी पेन वाली वाइब आ जाएगी। तो बहुत लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी पूछते हैं कि टी पेन, ट्रेविस स्कॉट ये वाला autotune कैसे करें। वो सिर्फ autotune नहीं है, लाइव के दौरान वो autotune जरूर यूज़ करते हैं, लेकिन प्रोडक्शन के दौरान या मिक्सिंग के दौरान इस तरह से वेरिएशंस जो हैं वो स्ट्रेट की होती हैं।
Nigga money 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 money.
Gang gang nigga money nigga.
आप देख रहे हैं जहां पर वो हल्की सी वेरिएशन है वहाँ नेचुरल फील देता है, और जैसे ये आ जाता है तो बहुत सारे गानों के अंदर ये भी होता है, कहीं कहीं मैंने बीच बीच में ये चीज़ ऐड की होती है, राइट। अब हम देखते हैं कि हम टेम्पो को किस तरह से कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। मैं वापस इसके ऊपर क्लिक करता हूं जो मेरा मेन टूल है। ये देखिए थोड़ा सा वो ऑफ टेम्पो है, लाइन से लेफ्ट है, तो मैंने ऑल्ट प्रेस किया और बिल्कुल ईजीली मैं लाइन के ऊपर बिठा पाया। थोड़ा सा देखते हैं,
Nigga money money nigga money money
टेम्पो ऑन करके देखिए ये मनी वर्ड है और एकदम टेम्पो पे मनी आएगा,
nigga money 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 money
तो एकदम परफेक्टली वो टेम्पो पर आना शुरू हो गया। ये वाला भी देख लेते हैं, एकदम यहाँ रखा, पिछले को उस हिसाब से ही चेंज कर देता है, नहीं जचे तो वापस कर देना है।
gang gang
ये देखिए गैंग एकदम अब एकदम टेम्पो पर आ रहा है।
gang gang gang
यहाँ अगर आप देखें तो गैंग जो है दूसरा वर्ड ये टेम्पो पर नहीं है, पर यहाँ आ गया है, राइट। इस तरह से हम पिच वेरिएशन कर सकते हैं, सुर कर सकते हैं, टेम्पो को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं, और कोई भी नोट जो आपको लगता है कि इसका वॉल्यूम कम है या ज़्यादा है, उसे कहीं भी हमने क्लिक किया, वहाँ से ऑब्वियसली मैं वॉल्यूम भी अप या डाउन कर सकता हूँ। यहाँ क्लिक किया और यहाँ से आप ये देखिए उस पर्टिकुलर नोट का वॉल्यूम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी जितनी भी ऑप्शंस हैं हम डेफिनेटली आने वाले लेक्चर्स के अंदर Melodyne की देखेंगे, बट जो ओवरऑल हमें काम आता है, जो मेन मेन चीज़ें हम यूज़ करते हैं ड्यूरिंग Melodyne, वो यही होती हैं, राइट। तो I hope आपने सीख लिया होगा। अपने वोकल के ऊपर, अपने सिंगर्स के vocals के ऊपर ये प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ये ज़रूरी है। <laughs> ये जाकर ज़रूर सुनिएगा और शेयर भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
nigga badla nigga badla nigga money nigga badla.
Dev Next Level.